नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर पापुआ नियूगिनी में जबरज़स्त भुकम सुनामी की आशंका पापुआ नियूगिनी में आज भुकम के तेज जटके महसूस किये गए जिस स्थानी अस्थर पर सुनामी आने की आशंका है अमेरिकी भुबर्क सर्वेक्षन के अनुसार भुकम की तेवरता 7.4 थी जो उत्तर पुर्वी पापुआ नियूगिनी के कोकोपो शहर के करीब 130 किलोमेटर दक्षिन में 63 किलोमेटर की गहराई पर केंदरित था भुकम की तेवरता पहले 7.5 और गहराई 10 किलोमेटर बताई गए थी प्रशान सुनामी चेतावनी केंदर के अनुसार भुकम के केंदर के 300 किलोमेटर के डायरे में खतरनाक सुनामी लहरे उठ्टे की आशंका है सरकार को नहीं पता कौन है ईश्वर RTI कानुन के तहट दायर एक अरजी को देखकर केंदरिय कानुन मंत्राले भोचक का रह गया दरसल अरजी में पूछा गया था कि सववेधानिक पदों की न्यूपती किये जाने वाले लोग और सांसत विधायक जिस इश्वर के नाम पर पतकी शपद लेते है वह कौन है RTI आवे तक श्रद्धानन योगाचारे की यह अरजी राष्टपती सची वाले को संबोधित की गई थी जिसे वहां से ग्रह मंत्राले भेजा गया और फिर बाद में कानुन मंत्राले को सोब दिया गया संतो जनक जवाब न मिलने पर श्रद्धानन ने केंद्रिय सुचना आयोक का रुक किया जहां कानुन मंत्राले के एक अधिकारी ने उन्हें बताया कि वे सिर्फ सुचनाय मुहाईया करा सकते हैं जो की रिकॉर्ड का हिस्सा हो भुकम से ध्वस्त मंदिरों को अब लुटेरों से खत्रा काटमंडू के प्रख्यात मंगी टेंपल के ध्वस्त होने के बाद वहाँ विकरे मलबे को देख वहाँ के पुजारी पन्नाकाजी को चिंता सता रही है कि अब कही लुटेरे वहाँ न आ जाये पन्नाकाजी के पुर्वजों ने बीते 1600 साल में मंदिर के पुजारियों के तोर पर अपनी सेवाये दी है उन्होंने मलबे से भगवान बुद्ध की प्रतिमाये निकाल कर एक गदे पर रख दी है सात्री सदी के कुछ स्तूप यथावत है और कुछ प्रतिमाये इस आपदा में करिश्माई तरीके से बज गई उन्हें इस बात का डर सता रहा है कि लुटे रे रात को आ सकते हैं उन्हें ही अभी चिंता है कि अगर दोबारा भुकम पाया तो बचे कुछे ढाचे भी तबाह हो जाएंगे